Hello friends, welcome to my channel mom's cooking Kala. आज मैं फिर आ गई हूँ एक न्यू रेसिपी लेकर आपके लिए। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही हेल्दी और बेनिफिट से भरी रेसिपी, जो है बहुत टेस्टी और डिलीशियस। इसके बेनिफिट्स इतने ज़्यादा हैं कि हम सोच भी नहीं सकते कि ये कितने बेनिफिट्स वाली रेसिपी है। तो सबसे पहले ingredients देख लेते हैं। हमने लिए हैं बादाम, मखाना, Gond, dakhni mirch, charin magaj और till. ये लिए हैं मैंने नारियल। नारियल को कद्दूकस कर लिया है मैंने और इसमें यूज़ करूँगी मैं khoya, देसी ghi, चीनी। आज जो हम बनाने वाले हैं ये हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, ये बहुत बेनिफिट्स वाली है और ये हमारे जॉइंट्स पेन, बैक पेन, आँखों की रोशनी को तेज़ करेगी। जॉइंट, जिनके जॉइंट्स पेन होते हैं ये उन्हें ठीक करेंगे और जिनके बैक पेन होते हैं उन्हें इससे रिलीफ मिलेगा। बच्चों के माइंड को तेज़ करेगी ये और जिन बच्चों के एग्ज़ाम आने वाले हैं आप उन्हें बना के दीजिए, उनका माइंड शार्प हो जाएगा, उन्हें अपना सिलेबस चुटकियों में याद हो जाएगा। और जो न्यू मदर हैं आफ्टर डिलीवरी इसे बनवा के खाएं और वो बहुत हेल्दी फील करेंगी इससे। तो मैंने एक कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई में मैंने और कुछ ऐड नहीं करा, सिर्फ अपना नारियल ऐड किया है। मैंने इसमें ghi या ऑयल कुछ भी नहीं डाला, बस अपना नारियल डाल दिया है और नारियल को मैं करूँगी ब्राउन। नारियल नारियल हमारी स्ट्रेंथ, स्टेमिना, पावर बढ़ाने में काम आता है। सूखा नारियल, ये नारियल फाइबर, कॉपर, सिलीनियम, मैग्नीशियम और बहुत सारे विटामिन से भरा होता है। ये आपके दिल के लिए, स्किन के लिए, हेल्थ के लिए और बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। सूखा नारियल आपके ब्रेन को तेज़ रखता है, आपकी हेल्थ को अच्छा रखता है, आपके माइंड को फ्रेश रखता है और आपने आपके माइंड को शार्प रखता है और आपकी स्किन में ग्लो लाता है, आपके बालों को हेल्दी रखता है, आपके बालों में ग्लो लेकर आता है। सूखा नारियल खाने से आपका स्टेमिना अच्छा रहता है, आपकी स्ट्रेंथ अच्छी रहती है, आप पावर फील करते हैं, इससे स्ट्रॉन्ग फील करते हैं। तो इसके इतने सारे बेनिफिट्स होते हैं कि ये आपको कितने कामों में यूज़ होता है। अब मैंने अपना नारियल ब्राउन करके निकाल लिया है और मैंने इसी कढ़ाई में ऐड कर दिए हैं till. Till को भी मैं करूँगी ब्राउन और till के बेनिफिट्स भी बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं और ये बहुत बीमारियों में काम आता है। सबसे पहले till में मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारे, हमें हाइपरटेंशन को दूर रखता है, हमारी हाइपरटेंशन को दूर रखता है। ये कैंसर से बचाव करता है हमारा, ये डायबिटीज़ को नियंत्रित रखता है और बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसके। जिस, जिनको यूरिन बार बार आता है वो इसे लें, यूरिन में उन्हें रिलीफ मिलेगा।
ये बहुत बेनिफिट से भरा होता है। इसका सेवन करने से हम हेल्दी फील करते हैं। और इसमें जो मैं अब ऑल Dryfruits ऐड कर रही हूँ, इन सब के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं और इनके अलग अलग बेनिफिट्स हैं। ओवरऑल आपको सारे एक जगह मिलेंगे और आपकी जितनी भी बीमारियाँ हैं आप उनसे फ्री हो पाएंगे। तो अब मैं तिल को कर रही हूँ ब्राउन। आप हमारी वीडियो के एंड तक बने रहें, स्टेप बाय स्टेप हर इंग्रेडिएंट को देखिए और समझिए, इनके बेनिफिट समझिए और ये किस किस काम में आते हैं ये देखिए और समझिए। आपके कमेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, हमारे हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ आ पाएगा और तभी आप इस रेसिपी को बना पाएंगे और अपनी फैमिली को हेल्दी रख पाएंगे। नारियल को मैंने पीस लिया था, उसे मैंने एक बड़े बर्तन में डाल लिया है। मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया है पतीला, उसमें मैं सारे इंग्रेडिएंट अपने ऐड करती जाऊंगी। तो तिल मेरे हो रहे हैं ब्राउन, इन्हें मैं अच्छे से गोल्डन ब्राउन करूंगी। आप ये बना के अपने बच्चों को दीजिए, बच्चों का माइंड शार्प रहेगा और बहुत टेस्टी होते हैं, बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं इसे खा के। इवन बड़े जो बुज़ुर्ग हैं आपके घर में, एजड हैं, और आप अगर जॉब वाली हैं, अगर आप खुद खाना चाहते हैं खुद खाइए। बहुत ज़्यादा आप हेल्दी फील करेंगे इन्हें खा के। आपकी जो आप थकावट सा फील करते हैं, थका थका फील करते हैं काम करने के बाद में, वैसे वीकनेस सा फील करते हैं, इसे डेली खाने से आप वीकनेसपन से दूर रह पाएंगे, आपको थका फील नहीं होगा, आप बहुत चुस्ती और फुर्ती अपने अंदर you feel कर पाएंगे। तो मेरे तिल देखिए ऑलमोस्ट ब्राउन होने लगे हैं, इन्हें और ब्राउन करूँगी। अब इन्हें मैं पीस लूँगी, निकाल के इन्हें पीस लूँगी और पीस के मैं इसी पतीले में ऐड कर दूँगी, इसे भी निकाल दूँगी। और अब इस कढ़ाई में मैं ऐड करूँगी makhane, makhane ऐड करूँगी मैं। मखानों को मैं करूँगी अब ब्राउन, मखानों को मैं क्रिस्पी करूँगी, अच्छे से फ्राई करके, अच्छे से भून के इन्हें मैं क्रिस्पी करूँगी सौटे करके। और क्रिस्पी तब पता चलेगा, आप इन्हें लेके अपने माउथ में खा के देखिएगा एक मखाना, आपको इसमें क्रिस्पीपन आ जाएगा, तब आप समझ लीजिएगा कि ये सौटे हो गए अच्छे से। तो इन्हें भी मैं क्रिस्पी करूँगी। इनके भी बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। ये हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, हमें स्ट्रॉन्ग फील कराता है। जो हमारा पेन होता है, कभी कहीं पेन होता है कभी कहीं, ये हमें उस चीज़ से फ्री करता है और हमें बहुत सारे बेनिफिट्स देता है, हमें हेल्दी फील कराता है। हर Dry Fruits के अपने बेनिफिट्स होते हैं, हर Dry Fruits हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है।
तिल जैसे हड्डियों को मजबूत रखता है, डायबिट डाइजेशन ठीक रखता है, ऐसी makhane आपके डाइजेशन को ठीक रखते हैं, आपके हार्ट को ठीक रखते हैं। ओवरऑल जो मैं इसमें सारे ingredients ले रही हूँ, सारे ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ, वो हर बीमारी के लिए है जो आपको अनगिनत बीमारी से फ्री करता है। इन्हें अच्छे से मैं करूँगी सौटे। और आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। इसे मैंने निकाल लिया है makhane को भी और इसे भी मैं पीस रही हूँ। पीस के मैंने इसी पतीले में कर दिया है, इसे भी निकाल लिया है। और अब मैं कढ़ाई में ऐड करा है मैंने, उसी कढ़ाई में ऐड करा है मैंने दो चम्मच घी, इस ये वाला दो चम्मच घी ऐड करा है मैंने देसी घी, और इसमें मैंने डाला है Gond. Gond मैंने डाला है इसमें। Gond हमें ठंड से बचाता है। Gond जोड़ों, कमर और हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जो न्यू मदर हैं, जिनकी डिलीवरी हुई है, वो इसे खाइए, उन्हें बहुत अच्छा फील होगा, वो है, बहुत हेल्दी फील करेंगे, उन्हें मजबूती मिलेगी इससे। ख़ास तौर पर जो हमारा पेल्विस है, जो हमारी बोन्स होती हैं, गर्भाशय के आसपास की, हिप्स के आसपास की जो हमारी बोन्स होती हैं, ये उन्हें जो उस उस समय में ढीली हो जाती हैं, ये उन्हें मजबूती देता है, उन्हें ताकत देता है और उस समय का जो दर्द होता है ये उससे निजात दिलाता है। जिनके भी बैक पेन है वो इसे लीजिए, उनका बैक पेन ठीक हो जाएगा, वो बहुत रिलीफ फील करेंगे इसे खा के, उनके पेन में बहुत रिलीफ मिलेगा। जिनके जॉइंट्स पेन होता है वो लीजिए। तो मेरे makhane सॉरी Gond हो गया है ब्राउन, अब मैंने इसे निकाल लिया है। और अब इसी कढ़ाई में मैंने आधा चम्मच देसी घी और ऐड किया है, घी कम हो गया था और ऐड किया है। और अब मैंने इसमें ऐड करे हैं charin magaj. Charin magaj आँखों के लिए बहुत अच्छे होते हैं, ये हमारे डायबिटीज़ को ठीक रखते हैं, ये हमारे दिल को ठीक रखते हैं, ये पेट को ठीक रखते हैं, हमारे पेट को साफ़ रखते हैं। तो इन्हें भी कर रही हूँ मैं ब्राउन। आप इस रेसिपी को बहुत टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं, दो से तीन महीने भी रख सकते हैं, स्टोर करके बना के रख सकते हैं। और डेली खाइए, चाय के साथ लीजिए, बच्चों को दीजिए, खुद खाइए, किसी भी टाइम खाइए, चाहे वो मॉर्निंग की टी हो या मॉर्निंग में या बीच में भी कभी खा सकते हैं आप, खाने के बाद भी खा सकते हैं। ये बहुत हेल्दी होते हैं और बहुत टेस्टी होते हैं।
और अगर आप एक बार बना के दे देंगे तो बच्चे आपसे बार बार मांगेंगे ये। इवन घर में भी आपके बहुत सब बार बार आपसे ये मांगेंगे खाने के बाद में। और इसमें मैंने ऐड कर दी थी साथ के साथ dakhni mirch. Dakhni mirch के बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। dakhni mirch जिनके आइज़, जिनके स्पेक्स लग गया है, जिनकी आँखों की रोशनी कम हो गई है, वो इसे खाइए। dakhni mirch हमारी आँखों की रोशनी को बढ़ाता है, आपका स्पेक्स हट जाएगा, आपका नंबर कम हो जाएगा। ये आपके माइंड को भी तेज़ रखता है, आपकी भूलने की जो बीमारी है ये उसे भी ठीक रखता है ये रेसिपी। और आपको जिन्हें भूलने की बीमारी है, जिन्हें याद नहीं आता, वो इसे खाइए, उनका माइंड शार्प होगा, उन्हें भूलने की आदत छूट जाएगी, वो बार बार उन्हें उन्हें सारी चीज़ें याद रहा करेंगी। और मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया है नारियल, वो सॉरी बादाम बादाम को कर रही हूँ मैं सौटे। इसे भी मैं चला के सौटे करूँगी और एक साइड में मैं पीस रही हूँ अपना Gond, charin magaj और dakhni mirch. इसे पीस के भी मैं उसमें निकाल लूँगी पतीले में। अब इसे मैं निकाल लूँगी। इसे मैंने निकाल लिया है। बादाम बादाम हमारे अंदर कैल्शियम की जो कमी होती है उसे दूर करता है। ये हमारे बालों को चमक देता है, उन्हें मजबूत बनाता है, आँखों को तेज़ करता है, आँखों की रोशनी को तेज़ करता है, हमारे दिमाग को, सबसे इम्पोर्टेंट हमारे दिमाग को तेज़ करता है, हमारे माइंड को शार्प करता है। बादाम को भी मैंने सौटे करके निकाल लिया और उसे पीस लिया। इसी कढ़ाई में मैंने ऐड कर दिया है अपना besan. Besan को भी भून लिया मैंने, सौटे कर लिया और इसे ब्राउन येलो करके और मैंने निकाल लिया है। अब मैंने बड़ा सा पतीला रखा है और इसमें मैंने ऐड करी है डेढ़ किलो चीनी और वो जो मेरा सारा सामान था वो मेरा दो किलो करीब था। टोटल जो इंग्रेडिएंट थे मेरे ड्राई फ्रूट्स वगैरह वो दो किलो के करीब थे और ये मैंने डेढ़ किलो चीनी ली है, ढाई सौ ग्राम ghi लिया है इसमें। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बना के देखिएगा और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको हमारी ये रेसिपी कैसे लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please like, share and subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। हम आपके लिए ऐसी यूज़फुल बेनिफिट्स वाली रेसिपी आगे भी लाते रहेंगे। अब मैंने इसमें ऐड करा है एक गिलास पानी। ग्लास का मेजरमेंट मैंने आपको दिखा दिया है। इस गिलास के अकॉर्डिंग मैंने इसमें एक गिलास पानी ऐड करा है और अच्छे से अब मैं इसे मेल्ट करूँगी, चीनी को और ghi को चला के अच्छे से मेल्ट करूँगी। इस तरीके से चला के अच्छे से आपको मेल्ट करना है इसे। और ये मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम khoya. खोए को मैंने कद्दूकस कर लिया है।
ये बहुत डिलीशियस रेसिपी है, बहुत टेस्टी है और आप स्टोर करके रख सकते हैं इसे, काफ़ी टाइम ड्यूरेशन तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं। सबसे बड़ी बात, ये आपको ठंड से बचाती है, हर बीमारी से प्रोटेक्ट करती है। आपको जो बीमारियाँ हैं, जो छोटी बड़ी बीमारियाँ हैं, ये उनसे बचाती है, उन्हें दूर करती है आपसे। तो मैंने अच्छे से मेल्ट कर लिया चीनी को भी और अपने घी को भी मेल्ट कर लिया अच्छे से। आप इसे स्टार्टिंग की, आप इसे सर्दियों में स्टार्टिंग में बना के रख सकते हैं शुरू में ही, और पूरी सर्दियाँ इन्हें खा सकते हैं, रख के स्टोर कर सकते हैं इन्हें और डेली इसे खा सकते हैं। तो देखिए मेरी चाशनी हो गई है रेडी। अब इस तरीके से मैं चेक करूँगी, दो से तीन तार की चाशनी चेक करी है मैंने, आप भी इस तरीके से चेक कीजिएगा। और इसमें ऐड कर दिया मैंने अपना खोया, खोए को भी करूँगी मेल्ट अच्छे से। आप कम इंग्रेडिएंट में भी इसे बना के देखिएगा। फर्स्ट टाइम आप बनाएंगे तो थोड़ा सा बनाइएगा। बहुत इजी है और बहुत टेस्टी है और बहुत डिलीशियस है और सबसे बड़ी बात क्विकली बन जाता है। अब मैंने अपना पतीला उतार के रख लिया है और ड्राई इंग्रेडिएंट वाला भी ले आई हूँ मैं। और साथ के साथ आप इसमें किसी एक की हेल्प ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप एक साथ खुद डालेंगे और मिक्स करेंगे तो इसमें लम्ब्स पड़ जाएंगी, तो गुठलियाँ पड़ जाएंगी, इसलिए एक से डलवाइएगा किसी से और आप खुद इसे अच्छे से दबाइएगा और मिलाइएगा। तरीके से दबा के मिक्स करना है इसे, थोड़ा थोड़ा डाल के, एक साथ मत डालिएगा वरना सारा ये टाइट हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा सा डाल के अच्छे से मिक्स कीजिए, इस तरीके से दबा के मिक्स करते रहिए इसे। ये आपके पास ठंड बिल्कुल नहीं आने देगा। जिन्हें ठंड लगती है, एजड हैं, उन्हें ठंड बहुत ज़्यादा लगती है, छोटे बच्चों को भी ठंड बहुत ज़्यादा लगती है, आप उन्हें खिलाइए, उन्हें ठंड का एहसास भी नहीं होगा, पता ही नहीं चलेगा कि ठंड कब आई और कब चली गई। इस तरीके से चला के मिक्स करिए इसे, थोड़ा थोड़ा डालिए और चलाते रहिए, दबा के अच्छे से मिक्स करते रहिए। और इसके लिए बर्तन आप खुला बर्तन लीजिएगा, बड़ा बर्तन, ताकि आप ईज़िली इसे चला पाएँ और मिक्स कर पाएँ। तो देखिए अब मैंने सारा टोटल ड्राई इंग्रेडिएंट इसके अंदर डाल दिए हैं। अब अच्छे से मैं कर रही हूँ इसे मिक्स।
इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसे। तो ये हो चुका है ऑलमोस्ट। अब इसे स्पून को हम कर लेंगे छोटे स्पून की हेल्प से क्लीन। और अब हम बनाएँगे इनके छोटे छोटे से लड्डू। छोटे छोटे से लड्डू बनाएँगे। ये बहुत सॉफ्ट और बहुत टेस्टी होते हैं। इस तरीके से शेप देके आप चाहें तो बड़े बना सकते हैं, छोटे चाहें तो छोटे बना सकते हैं। शेप आपके अकॉर्डिंग है, साइज़ आपके अकॉर्डिंग है, आप जैसा रखना चाहें। तो इस तरीके से बहुत ईज़िली बन जाते हैं और बहुत टेस्टी होते हैं। इस तरीके से पुश करके दबाएंगे और ये खाने में बहुत सॉफ्ट होते हैं, माउथ में जाते ही घुल जाते हैं, बहुत टेस्टी होते हैं। इसे कोई एजड भी, जिनके दांत नहीं हैं वो भी खा सकते हैं इसे। तो मैंने तो अपने लड्डू बना लिए हैं स्टोर करने के लिए, आप भी बनाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।